हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं शैलेंद्र कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Agri Knowledge Plus पर। दोस्तों, उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के द्वारा पेट के आधार पर पहला विज्ञापन जारी कर दिया गया है और ये पहला विज्ञापन है स्वास्थ्य कार्यकर्ता महिला का। ठीक है दोस्तों, आइए देखते हैं क्या प्रक्रिया है, कौन इसके लिए पात्र है और कैसे आवेदन करें इत्यादि के बारे में। यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होंगे कि इसकी जो आवेदन की तिथि है वो पंद्रह बारह से स्टार्ट हो चुकी है, यानी कि पंद्रह बारह से इसके आवेदन प्रक्रिया जो है चालू हो चुकी है और लास्ट डेट जो है आवेदन के सबमिट करने की वो है पाँच एक दो हज़ार बाईस। ठीक है, और आवेदन में संशोधन की जो अंतिम तिथि है वो है बारह एक दो हज़ार बाईस। दोस्तों, कई लोगों के मन में एक सवाल उठ रहा था कि पेट जो मैंने दिया है उसमें कितने परसेंटाइल तक इसमें शामिल किया जाएगा इत्यादि के बारे में आप लोगों को सभी जानकारी यहाँ पे मिलेगी। आइए हम बताएंगे आपको क्या है इसकी प्रक्रिया। उपरोक्त विज्ञापन के सापेक्ष आवेदन और फीस जमा करने की अंतिम तिथि पाँच एक दो हज़ार बाईस तक है। इस तिथि के बाद कोई भी आवेदन स्वीकार नहीं किया जाएगा इत्यादि कई चीज़ें यहाँ पे दी गई हैं। ठीक है, और सात दिवस विलंब के साथ बारह एक दो हज़ार बाईस तक अनिवार्य रूप से करा दिया जाएगा। इस अवधि में अभ्यर्थी अपने आवेदन में अनुमन्य विवरण को संशोधित भी कर सकता है। आइए आपको हम बताते हैं आगे क्या प्रोसेस है इसका। यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होंगे उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के द्वारा चयन आयोग के द्वारा विज्ञापन संख्या दो परीक्षा 2021 स्वास्थ्य महिला कार्यकर्ता। ठीक है, और जो प्रारंभिक परीक्षा पेट हुई थी के अंतर्गत विज्ञापित महानिदेशक परिवार कल्याण उत्तर प्रदेश लखनऊ के नियंत्रण अधीन स्वास्थ्य कार्यकर्ता महिला के कुल नाइन टू वन टू पदों पर चयन है तो भारत के नागरिकों से ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किए जाते हैं। आइए आगे देखते हैं। ये यहाँ पे वही दिया गया है तो अभ्यर्थियों तो शॉर्ट लिस्टिंग जो इसमें शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा उसकी प्रक्रिया क्या है, उनके प्रारंभिक अर्हता परीक्षा यानी कि प्रीलिमिनरी एलिजिबिलिटी टेस्ट जो पेट 2021 हुआ था उसके स्कोर के आधार पे ही कैंडिडेट्स को शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा। लेकिन आप लोग सोच रहे होंगे कि क्या ये आवेदन सभी से लिया जाएगा? जी हाँ, बिल्कुल, जितने भी लोग पेट में बैठे थे सभी लोग इसके लिए पात्र हैं और सभी लोग आवेदन कर सकते हैं जो इसके लिए योग्यता रखते हैं। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे आप लोग देख पाएंगे इस प्रक्रिया में प्रतिभाग केवल वही अभ्यर्थी ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं जो प्रारंभिक पात्रता परीक्षा प्रीलिमिनरी एलिजिबिलिटी टेस्ट पेट 2021 में सम्मिलित हुए हैं एवं उन्हें आयोग द्वारा स्कोर कार्ड वैध संख्यात्मक स्कोर के साथ जारी किया गया है। ठीक है दोस्तों, तो शॉर्ट लिस्टिंग जो है वो बाद में होगी। आवेदन सभी लोगों को सभी लोग कर सकते हैं जिनके पास इसके लिए डिग्री या डिप्लोमा है। ठीक है दोस्तों, आइए आगे बढ़ते हैं।
यहाँ पे आप लोग ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके आप लोगों को आवेदन करना है। ऑफिशियल वेबसाइट है U P triple C dot G O V dot in, ठीक है। इस वेबसाइट के माध्यम से आप लोगों को आवेदन इसका करना है। अब आवेदन की प्रक्रिया, आवेदन की प्रक्रिया के बारे में यहाँ पे दिया गया है, ठीक है। आइए आगे बढ़ते हैं, जो लोग आप विज्ञापन में देख लेंगे। हाँ, इसका रजिस्ट्रेशन कैसे होगा? प्रारंभिक अर्हता परीक्षा के रजिस्ट्रेशन नंबर के साथ अभ्यर्थी का प्रमाणी प्रमाणीकरण प्रमाणी जो है प्रमाणीकरण login applicant authentication login through PET registration number, मतलब जो आपका लॉगिन होगा आवेदन के लिए वो कैसे होगा, जो पेट का आपका रजिस्ट्रेशन नंबर है उसी से इसका लॉगिन हो जाएगा। उसके बाद लॉगिन के दो मेथड यहाँ पे दिए गए हैं। अभ्यर्थी को प्रारंभिक अर्हता परीक्षा 2021 के रजिस्ट्रेशन नंबर, जन्मतिथि, लिंग, उत्तर प्रदेश का मूल निवास, डोमिसाइल व श्रेणी संबंधित विवरण भरकर आवेदन है लॉगिन कर सकते हैं। दूसरा माध्यम है ओटीपी के माध्यम से, ओटीपी के माध्यम से भी आप लोग लॉगिन कर सकते हैं, ठीक है। आइए आगे देखते हैं। यहाँ पे सब आरक्षण और आरक्षण के बारे में आप लोगों को बताया गया है। ये लोग आ, ये चीज़ आप लोग देख लेंगे यहाँ से। फोटो और सिग्नेचर के बारे में बात कर लेते हैं। फोटो सिग्नेचर जो है चेंज नहीं होगा। जो आप लोगों ने पेट परीक्षा में अपलोड किया था आवेदन करते समय, वही फोटो और सिग्नेचर आपका यहाँ पे होगा। अभ्यर्थी द्वारा इसमें कोई संशोधन अथवा परिवर्तन नहीं किया जा सकेगा, ठीक है। नेक्स्ट अन्य विवरण है। इस भाग इस भाग में अभ्यर्थी की अधिमानी अर्हता यदि कोई हो तो के संबंध में यस या नो को विकल्प चुनना होगा, क्योंकि अधिमानी अर्हता जो है अगर उसका कोई आपके पास कोई डॉक्यूमेंट्स या कोई सर्टिफिकेट है तो आप लोग वो अपलोड कर सकते हैं, उसके बारे में विवरण वहाँ पे दे सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे फ़ीस के बारे में दिया गया है। यहाँ पे सभी श्रेणियों के लिए जो फीस है वो कितनी है, सभी श्रेणियों के लिए फ़ीस जो है वो पच्चीस रुपये मात्र रखी गई है। कितनी है? पच्चीस रुपये, ठीक है। वो चाहे अनुसूचित जात हो, चाहे सामान्य हो, चाहे विकलांग हो, सभी के लिए, चाहे महिला, ठीक है। महिला तो है ही है, टोटल महिला के पद ही हैं, तो इसमें सभी मतलब सभी लोगों के लिए जो आवेदन शुल्क है वो पच्चीस रुपये मात्र है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखते हैं। आवेदन पत्र में संशोधन, संशोधन के लिए भी आप लोगों को टाइम दिया जाएगा। वो ऊपर आप लोगों को विवरण हम बता ही चुके हैं वहाँ पे। बारह एक दो हज़ार बाईस संशोधन की अंतिम तिथि है, ठीक है। पदों का विवरण यहाँ पे दिया गया है, पद के विवरण हैं यहाँ पे देख सकते हैं।
अनारक्षित पद जो हैं अड़तालीस सौ पैंसठ है, अनुसूचित जाति के तेरह सौ छियालीस है, अनुसूचित जनजाति के चार सौ बीस, अन्य पिछड़ा वर्ग सोलह सौ साठ और ई डब्ल्यू एस श्रेणी के हैं नौ सौ इक्कीस। टोटल पद हैं नौ हज़ार दो सौ बारह, जिसमें अस्थाई और अस्थाई दोनों प्रकार के पद शामिल किए गए हैं। आगे देखते हैं। ठीक है, आगे आप लोग विज्ञापन में देख लेंगे। जो यहाँ पे बेसिक जानकारी दी गई थी आप लोगों को बता दी गई है। शैक्षिक अर्हता के बारे में यहाँ पे आप लोगों को दिया गया है, आप लोग यहाँ से देख लेंगे। ठीक है, आरक्षण के बारे में दिया गया है, ये सभी चीज़ें आप लोग विज्ञापन में देख सकते हो। और इसका जो सिलेबस था वो पहले ही जारी कर दिया गया है। सौ क्वेश्चन थे और इसके सौ नंबर निर्धारित किए गए, समय दो घंटा है। ये आपका जो पाठ्यक्रम है उसके बारे में यहाँ पे दिया गया है, यानी कि विज्ञापन में सब कुछ दे दिया गया। वैसे पाठ्यक्रम पहले भी जारी कर दिया गया था। ठीक है दोस्तों।